पूपागंज थाना क्षेत्र के पुलिस चौकी कुर्थी जाफरपुर अंतरगत पूल से पूरब बंधे पर रविवार को शाम करीब 7 बजे मामूली बात को लेकर मुसलिम और मलाह पक्ष के लोगों के बीच जम कर मारपीट हो गई हालाकी की दूनों पक्षों में मारपीट की घटना पूर्व में दूनों पक्षों के बीच हुई मारपीट की घटना को जोड़ कर देखा जा रहा है मारपीट में मुसलिम पक्ष के करीब एक दरजन लोग खायल हो गए दोनों पक्षों में हुई जमकर मारपीत में 4-5 युवक गंभीर रूप खायल होने की खबर है सुचना के बाद मौके पर पहुची पुलिस ने सभी घायलों को लादफात कर कोपागंज सामुदाइक स्वास्थ्य केंद्र पहुचाया जहां 4-5 युवकों की हालत गंभीर बताई जा रही है उधर घटना के बाद मुस्लिम समुदाइके सौ से अधिक लोग पुलिस चौकी पहुच गए और आरोपीयों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की मान्द करने लगे आरोप लगाया की मारपीत के दोरान आरोपीयों ने करीब आधा दर्जन लोगों के मोबाई भी छिन लिए पुलिस मामले की गंभीरता लेते हुए आरोपीयों धर पकड में जुटी हुई है उधर घटना के बाद मौके पर थाना ध्यक्ष जय त्रिपाठी भी पहुँच गए वहाँ आरोपी का समयापी तेई हुए है। पूराम में क dependency क्षाइयन आरोपी पहुच्छ में टाषि जटना है। क्या चीज से मा पाथ को हरम पना है लाने किस चीज से मारे है सिंटम्प होता है बल्ड करण नाम है क्या मामला है और टीम सब्सेंदें कि पायो घ्लाव प्राइब आड़ा रहे तो पायों कर दो कि एक कि लोग काने लोग थे झूप नगे, वहांना बाहू मैं जल दुक्रानाओ तो मैं मुझा मानने मेरा मुझा ने कि चृन लिया और जो है कि उसके बाद फॉक्छा बास लेए तिन्ग का पांच छे बास उधा उनके बाद कितने लोग थे इदास्य जो है तो पट्रीश लोग से कम नहीं थे अच्छो वह जो है वह को मानने चालू कि ए मेरा मोबाइल भी छिन लिया उसके बाद जो कि आरे जो मानने तो मैंनतिक उस पार खुद के भाग आद तो अपने जान बचान बचल चलोग कि लोग फसो नहार आद पुली हएता जीग होग हमारे दो कि लिएीग है Monday